नमस्कार दोस्तों, एक बार पुनः आप सभी का दर्पण सिविल सर्विसेज के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। जैसा कि पिछले लेक्चर में हमने महारत्न कंपनियों के बारे में पढ़ा था, तो आज हम महारत्न कंपनियों के आगे जो होता है दो और स्टेप होती हैं, दो और कैटेगरी होती हैं, उनके बारे में जानेंगे। ठीक है, कल हमने क्या पढ़ा था पिछले लेक्चर में, महारत्न योजना क्या है, महारत्न कंपनियाँ क्या हैं, 2007 से योजना कैसे प्रारंभ हुई, उसका क्या क्राइटेरिया होता है, उस क्राइटेरिया में अगर कोई फिट होता है, महारत्न कंपनी का दर्जा मिलता है तो उससे उसको क्या लाभ प्राप्त होता है। ठीक है, इन सब चीज़ों को जाना था। और हमारे देश में कौन सी महारत्न कंपनियाँ भी हैं, कौन सी कौन सी कंपनी को महारत्न कंपनी का दर्जा प्राप्त हो, वो सब हमने देखा था। आज जो देखेंगे हम वो देखेंगे नवरत्न कंपनियाँ कौन सी होती हैं हमारे यहाँ पर, उनका क्या क्राइटेरिया होता है, उनको क्या लाभ प्राप्त होता है, और ऐसे ही कौन सी मिनी रत्न कंपनियाँ होती हैं उनके बारे में देखेंगे। ठीक है, इसमें टॉपिक में, आज के टॉपिक में आगे बढ़ने से पहले कल जो आपको प्रश्न दिया गया था उसको देखते हैं। कल आपको पांच प्रश्न दिए गए थे, सभी पांच के पांच प्रश्न कौन से प्रश्न थे आपके, थ्री मार्कर थे। ठीक है, मतलब आपको दस से बीस शब्द, पच्चीस शब्द में आपको यहाँ पे आंसर राइटिंग करनी थी। ठीक है, ईच क्वेश्चन, जिसमें पहला क्वेश्चन क्या था आपका, नई औद्योगिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे। देखिए अब यहाँ पे एग्जैक्टली सुनिएगा, यहाँ पे मॉडल आंसर नहीं लिखा गया है, क्या लिखना है आपको ये बताए देते हैं। नई औद्योगिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे में एग्जैक्टली आपको बताना क्या है। ठीक है, अब इसका जो बैकग्राउंड है वो आपको बहुत अच्छे से पता होगा कि नई नई औद्योगिक नीति कब लाई गई, उन्नीस सौ इक्यानवे में लाई गई, किन परिस्थितियों में लाई गई, तो भारत में क्या लागू किया गया था, एलपीजी लागू किया गया। क्या लागू किया गया, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन। ठीक है, निजीकरण, वैश्वीकरण, उदारीकरण लागू किया गया भारत में। ठीक है, तो इस पूरी प्रक्रिया में खास करके उदारीकरण जो प्रक्रिया है और ग्लोबलाइजेशन की प्रक्रिया है या निजीकरण की प्रक्रिया जो भी है, इसको इसको लागू करने के लिए, उद्योग क्षेत्र में इसको लागू करने के लिए एक तरीके से हमको किसी न किसी पॉलिसी की आवश्यकता थी, नीति की आवश्यकता थी। ठीक है, तो वो नीति किस रूप में आई आपकी, न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसी, नई औद्योगिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे के रूप में आई। ठीक है, तो ये एक लाइन में आप ये बता सकते हैं कि इसका परिप्रेक्ष्य क्या था लाने का। अगली लाइन में आप ये बताएंगे कि इसमें प्रमुख प्रावधान क्या थे। ठीक है, तो इसमें प्रमुख प्रावधानों में आप एक प्रावधान क्या बता सकते हैं, आरक्षित मदों के सिद्धांत को समाप्त कर दिया गया। क्या समाप्त कर दिया गया, आरक्षित मद का कॉन्सेप्ट जो होता था उसको समाप्त कर दिया गया। दूसरा, लाइसेंसिंग प्रणाली को समाप्त कर दिया गया। कौन सी प्रणाली, लाइसेंसिंग प्रणाली समाप्त कर दी गई। इसके अलावा और क्या किया गया, तो यहाँ पे बताएंगे आप, इंस्पेक्टर राज को समाप्त कर दिया गया। कौन सा, इंस्पेक्टर राज को समाप्त कर दिया गया। ठीक है, तो ये चीज़ों को आप वहाँ पर बताएंगे। ठीक है, तो इस प्रकार से नई औद्योगिक नीति को आप वहाँ पे कवर करेंगे थ्री मार्कर में। इसके बाद होता है पूंजीगत वस्तुएं। देखिए जब हमने इस चैप्टर को चालू किया था, उद्योग वाले चैप्टर को, तो हमने दो तरह की वस्तुएं पढ़ी थी। ठीक है, उद्योगों में दो प्रकार की वस्तुएं मिलेंगी आपको। पहला क्या होता है, उपभोक्ता वस्तुएं, ठीक है, कंज्यूमर गुड्स जिनको बोलते हैं, उपभोक्ता वस्तुएं। और दूसरी क्या होती है, पूंजीगत वस्तुएं आपकी।
कंज्यूमर गुड्स क्या होता है, उपभोक्ता वस्तुएं क्या होती हैं? तो सामान्य मानव मानव जो उपभोक्ता है वो जिस चीज, जिन वस्तुओं का उपभोग करता है अपने दैनिक जीवन में, वो क्या कहला जाती हैं? उपभोक्ता वस्तुएं कहला जाती हैं। तो दूसरी होती है आपकी पूंजीगत वस्तुएं। तो पूंजीगत वस्तुएं क्या होती हैं? तो जिन वस्तुओं का उपयोग करके उपभोक्ता वस्तुओं का निर्माण किया जाता है, ठीक है, जिन वस्तुओं की सहायता से उपभोक्ता वस्तुओं का निर्माण किया जाता है, उपभोक्ता वस्तुओं का उत्पादन किया जाता है, उपभोग वस्तुओं का उत्पादन किया जाता है, उनको क्या बोलते हैं हम? पूंजीगत वस्तुएं बोलते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ आप पढ़ सकते हैं कि वे वस्तुएं वे वस्तुएं जिनका उपयोग निर्माता द्वारा अन्य वस्तुओं के उत्पादन हेतु किया जाता है, ठीक है। मतलब सीधी सी बात है, आप क्या करते हैं, एक प्लास्टिक की बॉटल का या फिर बाल्टी का, खिलौनों का प्रयोग कर रहे हैं, ठीक है, तो वो क्या हो गई, उपभोग वस्तु हो गई। पर उनको बनाने के लिए जिस मशीन का प्रयोग हुआ है तो वो मशीन क्या हो गई आपके लिए, पूंजीगत वस्तु हो गई, कैपिटल गुड हो गया, ठीक है, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं इंग्लिश में, कैपिटल गुड्स। तीसरा प्रश्न है आपका, लाइसेंसिंग प्रणाली क्या है। जैसे जस्ट अभी हमने यहाँ पे डिस्कस किया कि नई औद्योगिक नीति का एक प्रावधान क्या था, लाइसेंसिंग प्रणाली को समाप्त करना। अब यहाँ पे आपसे तीन नंबर पूछा गया लाइसेंसिंग प्रणाली क्या थी, ठीक है। तो एग्जैक्टली अब यहाँ पे सुनिएगा, आपको एग्जैक्टली लिखना क्या है लाइसेंसिंग प्रणाली। तो लाइसेंसिंग प्रणाली में आपको क्या बताना है कि एलपीजी के पूर्व, ठीक है, यहाँ पे इस शब्द को मेंशन करना जरूरी है, एलपीजी के पूर्व, या नहीं भी करेंगे तो कोई आवश्यक नहीं, क्योंकि एलपीजी लाइसेंसिंग प्रणाली अभी भी चल रही है, ठीक है, लाइसेंसिंग प्रणाली अभी भी चल रही है, पर एक सीमित दायरे में चल रही है। पहले क्या था, हर सेक्टर में लाइसेंसिंग प्रणाली को लागू करके रखा गया था, ठीक है। तो यहाँ पे इसको आप इस तरीके से डिफाइन करेंगे कि किसी भी उद्योग या उद्यम को चालू करने के लिए सरकार के द्वारा लाइसेंसिंग क्या की जाती है, लाइसेंस का वितरण किया जाता है, लाइसेंसिंग प्रणाली को लागू किया गया है, ठीक है। ये उन, ये प्रणाली उन्नीस सौ इक्यानवे के पूर्व क्या थी, बहुत ज़्यादा प्रिवेलेंट थी। उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद, मतलब आपके आर्थिक सुधारों के बाद, एलपीजी के बाद, इस प्रणाली में कहीं ना कहीं क्या किया गया, एक तरीके से रोक लगाई गई, ठीक है, इस प्रणाली को समाप्त किया गया कुछ सेक्टर्स को छोड़ करके। कुछ सेक्टर्स मतलब जो राष्ट्रीय सुरक्षा या फिर एक तरीके से हजार्डस चीज़ों से रिलेटेड है, उनको छोड़ करके, ठीक है। जैसे क्या हुआ आपका, यहाँ पे कौन-कौन से सेक्टर अब बचे हुए हैं, तो एक सेक्टर क्या बचा आपका, पूरा फार्मा सेक्टर है। कौन सा सेक्टर आपका, फार्मा सेक्टर है। दूसरा क्या है, एनडीपीएस का सेक्टर है, ठीक है, नारकोटिक्स ड्रग्स वाला सेक्टर है, फार्मा सेक्टर है। इसके अलावा आपका क्या है, इसमें संचार का सेक्टर है, ठीक है, कौन सा सेक्टर है, संचार का सेक्टर है। तो इस प्रकार के जो सेक्टर दो तीन पाँच सेक्टर हैं, उनको छोड़ करके बाकी इस प्रणाली को समाप्त कर दिया गया है। ऐसा क्यों किया गया, ताकि हमारे देश में उद्यम उद्योग अच्छे तरीके से क्या हो सके, फल फूल सके, ठीक है। अगला है यहाँ पे एसईजेड दिया हुआ है। एसईजेड अच्छे सुनिएगा क्या है, स्पेशल इकोनॉमिक जोन, विशेष आर्थिक क्षेत्र। क्या होते हैं विशेष आर्थिक क्षेत्र, अच्छे से इनको सुन लीजिए। तो देखो सर, सरकार द्वारा क्या किया जाता है, उस देश में उद्योग धंधे आदि को बढ़ा बढ़ावा देने के लिए कुछ क्षेत्रों को क्या किया जाता है, चिन्हित किया जाता है। उन चिन्हित क्षेत्रों को क्या बोला जाता है, विशेष आर्थिक क्षेत्र। और वहाँ पे सुविधाएं दी जाती हैं, किनको, उद्यमियों को कुछ सुविधाएं प्रदान की जाती हैं जो बाहरी क्षेत्रों में, उस क्षेत्र के बाहर अगर आप जाएंगे तो वो सुविधाएं वहाँ पर नहीं मिलेंगी। वो सुविधाएं क्या होती हैं, तो वहाँ पे हो सकता है जो आपका आयात शुल्क है वो शून्य रहे, निर्यात शुल्क है उसमें आपको लाभ मिलेगा, सब्सिडी मिलेगी, करों में छूट मिलेगी आपको, ठीक है। इसके अलावा वहाँ पे जो अवसंरचना है, सहायक अवसंरचना है वो आपको पहले से निर्मित मिलेगी। सहायक अवसंरचना में क्या क्या आ जाता है आपके, परिवहन सुविधाएं हो गई आपको, बिजली या ऊर्जा के संसाधनों की सुविधाएं हो गई, ठीक है, कुशल श्रम सरकार द्वारा उपलब्ध करवा दिया जाएगा। तो मतलब आपको क्या है, सभी चीज़ों की सुविधाएं सरकार द्वारा लगभग लगभग वहाँ पे उपलब्ध करवाई जाएंगी, ताकि वहाँ पे क्या हो सके, उद्योग धंधे आदि फल फूल सकें, ठीक है। अब इसके लिए एस ई जेड आप वहाँ पे ये एक परिभाषा थी दो से दो लाइन में बताने के बाद आप बता सकते हैं कि हमारे देश का पहला एस ई जेड क्या था, तो आप वहाँ बताएंगे कांडला था। कौन सा? कांडला गुजरात में है। इसके बाद हमारे प्रदेश में भी आप एस ई जेड बता सकते हैं कि पीथमपुर है, इंदौर है, यहाँ पे हमारे प्रदेश में भी एस ई जेड स्थापित किए गए हैं, ठीक है। इसके अलावा क्या है आपका औद्योगिकरण, ठीक है। तो औद्योगिकरण क्या होता है, तो उद्योगों को स्थापित किए जाने की प्रक्रिया है, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है कि औद्योगिकरण एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें क्या है, एक कृषि प्रधान राष्ट्र किसकी ओर बढ़ने लगता है आपका, उद्योगों की ओर बढ़ने लगता है, औद्योगिक अर्थव्यवस्था की ओर प्रगति करने लगता है, ठीक है। इसमें एग्जैक्टली होता क्या है, तो हम प्राथमिक उत्पादों से, प्राथमिक वस्तुओं से द्वितीयक वस्तुओं को बनाते हैं, उनको प्राप्त करते हैं, ठीक है। मतलब उद्योगों को स्थापित किए जाने की प्रक्रिया क्या हो गई आपकी, औद्योगिकरण कहलाती है। तो ये पूरे क्या थे आपके आज के प्रश्न थे, ठीक है। अब चलते हैं आपके आज के टॉपिक में। आप, आपको आज दो टॉपिक पढ़ने हैं। पहला क्या है आपका, नवरत्न योजना है, और अगली क्या है, मिनी रत्न। नवरत्न योजना कब चालू हुई? उन्नीस सौ संतानवे में, ठीक है। महारत्न योजना कब चालू हुई थी? 2009 में। नवरत्न योजना कब चालू हुई आपकी? उन्नीस सौ संतानवे में। क्या क्या मापदंड होते हैं इसको देखते हैं। तो सबसे पहले पहला मापदंड क्या है, इसको मिनी रत्न का दर्जा प्राप्त होना चाहिए। अगर कोई भी कंपनी नवरत्न कंपनी का दर्जा चाहती है तो उसके पास मिनी रत्न कंपनी का दर्जा पहले से ही होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा क्या है और कि इस पहले पॉइंट के अलावा पाँच में से तीन वर्षों के लिए या तो बहुत अच्छी या उत्कृष्ट की रेटिंग रही होनी, ठीक है। अब क्या होता है, उद्योगों की रेटिंग होती है, उस रेटिंग में क्या होना चाहिए, पिछले पाँच वर्षों में से कम से कम तीन वर्षों में उसको एक उत्कृष्ट रेटिंग प्राप्त हुई हो, ठीक है। किनके द्वारा? रेटिंग एजेंसियों के द्वारा। इसके अलावा और क्या है, तो कुछ और पैरामीटर क्या हैं, तो इनकी शुद्ध आय, निवल मूल्य, ठीक है, नेट नेटवर्थ, रोजगार सृजन, वार्षिक कारोबार जितना इन्हें जो भी वो हुआ व्यापार हुआ इनका, इनके लिए कंपनी को स्कोर स्कोर दिया जाता है, ठीक है। और इस स्कोर में, इन चारों पैरामीटर्स के स्कोर में उसको सौ में से साठ या अधिक नंबर मिलने चाहिए, ठीक है। तो इस प्रकार से इसमें क्या होता है, मानदंड तय किए जाते हैं। अब कोई भी कंपनी जो जिसको नवरत्न का दर्जा मिल जाता है उसको कुछ ना कुछ क्या होते हैं, लाभ प्राप्त होते हैं। तो हम यहाँ पे देखते हैं कि वो उनको कौन-कौन से लाभ मिलते हैं, ठीक है। इसमें जो पहला लाभ आता है वो क्या है कि उनको प्रशासनिक और वित्तीय स्वायत्तता मिल जाती है। तो हर कंपनी को क्या है ना, जो बोर्ड ऑफ मेंबर रहते हैं उनको प्रशासनिक और वित्तीय स्वायत्तता मांगते हैं, ठीक है, ताकि क्या कर सके, वो स्वतंत्र रूप से कार्य कर सके, बिना किसी राजनीतिक हस्तक्षेप के कार्य कर सके, बिना किसी सरकार के हस्तक्षेप के कार्य कर सके, ठीक है। तो इसके लिए क्या हो जाता है, इनको यहाँ से लाभ मिल जाता है।
इसके अलावा क्या है, घरेलू अंतर्राष्ट्रीय बाजार में पूंजी एकत्रित कर सकती है। अब सीधी सी बात है, कोई भी कंपनी है, ठीक है, वो कंपनी नवरत्न कंपनी है, वो व्यापार करेगी तो उसको कहीं ना कहीं क्या होगा, पूंजी प्राप्त होगी। और अगर अपने उसको व्यवसाय को क्या करना है, विस्तार विस्तार देना है, विस्तृत करना है, तो उसके लिए वो घरेलू बाजार से भी और अंतर्राष्ट्रीय बाजार से पूंजी एकत्रित कर सकती है, ठीक है। इसके अलावा क्या है कि सरकार की बिना किसी अनुमति के निवेश कर सकती है और देश विदेश में उद्यमों को लगा सकती है। हमने इसको महारत्न के उसमें भी पढ़ा हुआ था कि महारत्न कंपनियों को भी सरकार की परमिशन की आवश्यकता नहीं होती है कहीं निवेश करने के लिए या फिर कहीं अन्य उद्यम लगाने के लिए, ठीक है। सेम लाभ किसको ही मिलता है, नवरत्न को ही मिलता है। इसके अलावा क्या है, इन कंपनियों के निर्देशकों को बोर्ड की अधिग्रहण एवं विलय संबंधी निर्णय लेने का अधिकार होता है, ठीक है। मतलब यहाँ पे जो वो होते हैं, निदेशक होते हैं, डायरेक्टर्स होते हैं, वो बोर्ड ऑफ मेंबर जो होते हैं उनके बारे में निर्णय सभी प्रकार से ले सकते हैं, ठीक है। तो ये क्या होता है आपका, नवरत्न कंपनियों के लाभ होते हैं। अब ये जो नवरत्न कंपनियां हैं इनकी संख्या कितनी है, तो अभी वर्तमान में संख्या इनकी कितनी है देश में, चौदह है, ठीक है। चौदह कंपनियां हमारे देश में नवरत्न कंपनियों का दर्जा प्राप्त हैं। इसमें जो एक दो देख लेते हैं कौन कौन से नाम आ जाते हैं, तो आपका क्या आ जाता है, एक M T N L N L आता है, Mahanagar telephone Nigam limited. M T N L का बाद में विलय कर दिया गया था किसमें, बी एस एन एल में। किसमें, बी एस एन एल में। इसके अलावा क्या है, एच ए एल है, Hindustan aeronautics limited Bangalore based company, और Bharat electronics limited B E L, ये भी क्या है, बेंगलोर बेस्ड कंपनी है। तो ये क्या था आपका, नवरत्न कंपनियां थी। आगे चलते हैं, अब देखते हैं मिनी रत्न कंपनियों के बारे में। तो मिनी रत्न कंपनियों का जो कॉन्सेप्ट आया वो भी संतानवे में आया नवरत्न के साथ ही, ठीक है। अब इनके क्या मापदंड होते हैं उनको देख लेते हैं। तो देखिए, सार्वजनिक क्षेत्र का कोई भी उपक्रम है, अगर वो पिछले तीन वर्षों से मुनाफे में चल रहा है, लाभ में चल रहा है, तो उसको क्या है, मिनी रत्न कंपनी का दर्जा दिया जा सकता है अगर वो पिछले तीन वर्षों से लाभ में जा रहा है। दूसरा क्या मापदंड होता है, तो कंपनी के पास एक सकारात्मक निवल मूल्य होना चाहिए। ये सकारात्मक निवल मूल्य क्या होता है, मतलब कंपनी की जो नेटवर्थ है, एक तरीके से एक जो दायरा, सामान्य दायरा माना जाता है, उससे क्या होना चाहिए, ऊपर होना चाहिए या सामान्य स्तर से ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। इसको क्या बोल देंगे, सकारात्मक निवल मूल्य बोलेंगे। तो ये इस तरीके से दो क्राइटेरिया रखे गए, पिछले तीन वर्षों में लाभ में चल रहा हो और नेटवर्थ भी एक ठीक ठाक कंडीशन में हो। अब जो भी कंपनी को मिनी रत्न का दर्जा मिलता है उसको क्या लाभ मिलते हैं, ये इसको देख लेते हैं। तो वो 50 करोड़ रुपए बिना पूर्वानुमति के खर्च करने के लिए स्वतंत्र होते हैं। मतलब अगर कोई कंपनी मिनी रत्न का दर्जा प्राप्त है तो वो सरकार की बिना किसी परमिशन के, बोर्ड ऑफ मेंबर्स की सहमति से, निदेशकों की सहमति से क्या कर सकती है, 50 करोड़ रुपए तक का खर्चा कर सकती है, ठीक है। अब वो खर्चा चाहे निवेश में करे, चाहे व्यापार में करे, चाहे अन्य उद्यम आदि को खरीदने में करे, ठीक है।
अब देखते हैं कि इसमें कौन कौन सी कंपनियां हैं। तो हमारे देश की चौहत्तर कंपनियों को मिनी रत्न कंपनियों का क्या प्राप्त है, दर्जा प्राप्त है। आपका दस, चौदह और चौहत्तर, ये क्या याद रखना है, ये महारत्न है, ये आपकी नवरत्न है और ये आपकी मिनी रत्न है, ठीक है। अभी इसमें देख लेते हैं एक दो उदाहरण के तौर पर। तो इसमें पहला क्या आ जाता है, company A A I, airport authority of India. दूसरा क्या है आपका एंट्रिक्स कॉरपोरेशन, ठीक है। एंट्रिक्स कॉर ए आई क्या हो गया आपका, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया, पूरा एयरपोर्ट मैनेजमेंट के लिए हो गया। और दूसरा क्या है एंट्रिक्स कॉरपोरेशन। तो एंट्रिक्स कॉरपोरेशन क्या है आपका, तो इसरो की का एक, एक अनुषांगिक संगठन है, उसका सहायक संगठन है, जो उसके क्या है एक तरीके से वाणिज्यिक वाले डिवीजन को देखता है, व्यापार वाले डिवीजन को देखता है, ठीक है, एंट्रिक्स कॉरपोरेशन। तो ये क्या था आपका पूरा आज का टॉपिक था, जिसमें हमने नवरत्न और महारत्न मिनी रत्न कंपनियों के बारे में विस्तार से चर्चा की। अब चलते हैं आज के आपके प्रश्न में। आज का आज का जो प्रश्न रहेगा वो रहेगा कि आत्मनिर्भर भारत अभियान पर आपको लेख लिखना है। ये लेख कितने नंबर में होना चाहिए आपका, ग्यारह नंबर में होना चाहिए, ठीक है। मतलब आपको दो सौ शब्दों में आत्मनिर्भर भारत पर एक लेख लिखना है, ठीक है। तो आज का लेक्चर यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।